Hello friends, welcome to my channel TechnicalAswini. आज फ्रेंड हमारे पास एलजी का नया 5 स्टार इन्वर्टर एसी है, जो आपका 6 इन 1 कन्वर्टेबल के साथ मिल जाता है। और फ्रेंड आपका 2024 का लेटेस्ट मॉडल है, जिसके अंदर आपका बहुत सारा इंटरेस्टिंग फैसिलिटी और आपका नया फीचर्स के साथ मिल जाता है। तो फ्रेंड आप हमारे चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए और इसी नए नए वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। और इसी एसी का फुल डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे क्या क्या एडवांस फैसिलिटी और क्या क्या एडवांस कूलिंग कैपेसिटी इसी के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड फाइनल मेरा एसी अनबॉक्सिंग हो चुका है। इसी के अंदर आपका बहुत सारा एसेसरीज मिल जाता है। जो आपका सबसे पहले आपका मैनुअल कार्ड, जो आपका यूजर मैनुअल कार्ड, इसी के थ्रू से कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम जानना चाहते हैं तो इसी के अंदर जान सकते हैं। इसी के अंदर आपका बारकोड भी मिल जाता है, तो आपका स्कैन करके आपका पीडीएफ में मैनुअल भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसी बाद इसी के अंदर आपका पावर कॉर्ड मिल जाता है, जो आपका इंडोर से आउटडोर कनेक्ट होगा, जो आपका वायर इसी के अंदर फ्री मिल जाता है। इसी बाद इसी के अंदर आपका रिमोट मिल जाता है, जो आपका डिस्प्ले वाला रिमोट है। और फ्रेंड इस रिमोट का आप फुली ऑपरेटिंग सिस्टम जानना चाहते हैं तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहीं से डायरेक्ट जाके देख सकते हैं। उसी बाद इसी के अंदर आपका बैटरी और आपका स्क्रू का पैकेट एक ही मिल जाता है, जिसी के थ्रू से आपका रिमोट में बैटरी डाल सकते हैं और आपका इंस्टॉलेशन के टाइम आपका स्क्रू का ही पैकेट इसी के अंदर मिल जाता है, तो आपका इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। इसी के बाद आपका वायर टाइट करने के लिए क्लिप भी इसी के अंदर फ्री मिल जाता है, तो आपका अलग से परचेस करना नहीं पड़ेगा। इसी के बाद इसी के अंदर आपका रैपिंग के लिए भी टेप फ्री मिल जाता है, तो आपका टेप अलग चार्जेस लगता था, लेकिन इसी के अंदर आपका फ्री मिल जाता है। तो फ्रेंड इतना ही एसेसरीज इसी के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड चलिए एसी का फीचर्स देख लेते हैं। तो फ्रेंड यह हमारे पास एलजी का 1.5 टन का 5 स्टार इन्वर्टर एसी है, इसी के अंदर आपका डुअल इन्वर्टर का कंप्रेसर मिल जाता है। और फ्रेंड आपका 5 स्टार रेटिंग का एसी है, इसी का I S R rating 5.20 मिल जाता है। और फ्रेंड इसी जो मॉडल नंबर है TS-Q19BNZE, जो आपका 2024 का लेटेस्ट मॉडल है। 5000 वाट का कूलिंग कैपेसिटी के साथ टोटल एक साल का कंजप्शन 744 यूनिट, जो आपका बहुत ही कम कंजप्शन इसी के अंदर मिल जाता है, क्योंकि आपका डुअल इन्वर्टर का एसी है, इसीलिए इसी के अंदर आपका कंजप्शन भी बहुत कम मिल जाता है, जो आपका एसी रेटिंग भी बहुत ही अच्छा है। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका एक्सपेंड भी कर सकते हैं, जो आपका 5800 तक कूलिंग कैपेसिटी बढ़ा सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर जो आपको वारंटी मिल जाता है 10 साल कंप्रेसर का ऊपर और 5 साल पीसीबी का ऊपर और कंप्लीट एक साल।
और फ्रेंड इसी के अंदर जो आपका स्विम मिल जाता है, इसी के अंदर आपका फोर स्विम का ऑप्शन नहीं मिलता, इसी के अंदर आपका टू वे स्विम मिल जाता है। लेकिन इसी का ऊपर का मॉडल लेंगे तो इसी के अंदर आपको फोर वे स्विम मिल जाएगा। लेकिन आपका कूलिंग कैपेसिटी के मामले में बहुत अच्छा मिल जाता है, जो आपका बेटर कूलिंग करेगा। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका स्टेबलाइजर लगाने की जरूरत नहीं है, जो आपका 120 से 300 का वोल्टेज आपके घर में रहता है, उसी के अंदर आपका वोल्टेज है, तो आपका विदाउट स्टेबलाइजर से भी इसी को रनिंग कर सकते हैं। लेकिन 120 से नीचे आएगा तो आपका स्टेबलाइजर लगाना पड़ेगा। और फ्रेंड इसी के अंदर जो आपका फिल्टर मिल जाता है वो आपका ऊपर के साइड मिल जाता है, जो आप आगे चल के देखेंगे कैसे वॉश करेंगे। और फ्रेंड इसी के साइड में आपका कूलिंग कैपेसिटी मेंशन किया हुआ है, जो आपका एक्चुअली कूलिंग कैपेसिटी 5000 वाट का है। जब भी आपका 110% में रनिंग करेंगे तो आपका 5800 तक आपका मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी इसी के अंदर मिल जाता है। और फ्रेंड इसी के अंदर जो आपका कंप्रेसर लगा हुआ है बारह सौ चौरासी वाट का कंप्रेसर है, जो आपका बहुत ही कम कंजप्शन मिल जाता है। और इसी के साइड में आपका स्पीकर मिल जाता है, जो आपका स्मार्ट डायग्नोसिस यूज करेंगे तो इसी स्पीकर के थ्रू से आपका सर्विस सेंटर के थ्रू से डायरेक्ट आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। और फ्रेंड इसी के बाद इसी का फिल्टर कैसे खोलेंगे उसी के ऊपर देख लेते हैं। और फ्रेंड यहाँ का बहुत ही बड़ा फिल्टर है, इसी के अंदर आपका डायरेक्ट पुल पुश का बटन मिल जाता है, तो आपका पुल अप करेंगे तो आपका फिल्टर ऊपर के साइड निकल आएगा, जो आपका बहुत ही बड़ा फिल्टर मिल जाता है। इसी के अंदर आपका दो फिल्टर नहीं, एक ही फिल्टर आपका बड़ा मिल जाता है, जो आपका इजीली खोल कर साफ कर सकते हैं ऊपर के साइड। और फ्रेंड इसी के अंदर जो आपका कंडेंसर मिल जाता है, ब्लैक ओशियन कोट का कंडेंसर मिल जाता है, जिसी के अंदर आपका ज़्यादा दिन तक लास्टिंग करेगा और आपका बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड मिलेगा। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका पीसीबी का ऊपर भी पाँच साल वारंटी मिल जाता है, जो आपका बहुत ही अच्छा वारंटी है। उसी के साथ इसी के फिल्टर को साफ कर सकते हैं, जो आपका बहुत ही बड़ा फिल्टर मिल जाता है, साफ करके इजीली लगा सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका विराट कूलिंग का टेक्नोलॉजी मिल जाता है, जो आपका 6in1 AC है, जो आपका पाँच ठो मोड आपका नॉर्मली यूज करेंगे। उसी के बाद आपका एक विराट मोड मिल जाता है, जो आपका 5800 कूलिंग कैपेसिटी यूज करेगा, जो आपका बेटर कूलिंग देगा। और फ्रेंड इसी के अंदर जो आपका रेफ्रिजरेंट मिल जाता है, आर थर्टी टू का रेफ्रिजरेंट है, जो आपका लेटेस्ट कूलिंग के साथ लेटेस्ट रेफ्रिजरेंट इसी के अंदर मिल जाता है। और इसी के साइड में आपका स्मार्ट डायग्नोसिस का ऑप्शन मिल जाता है, जो आपका स्मार्ट डायग्नोसिस ऑन करेंगे तो आपका साइड में स्पीकर मिल जाता है, जो आपका स्पीकर ग्रिल के थ्रू से आपका इजीली प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका रिमोट नहीं है तो आपका डायरेक्ट ऑन ऑफ का बटन भी एसी के अंदर मिल जाता है, जो आपका रिमोट कुछ प्रॉब्लम आ गया तो आपका डायरेक्ट बटन के थ्रू से भी कंट्रोल कर सकते हैं।
तो फ्रेंड ये एसी आपका परचेस करना चाहते हैं तो इसी का एम आर पी है eighty six thousand nine ninety. तो आपका नॉर्मली परचेस करेंगे तो आपका फोर्टी फोर से फोर्टी फाइव के अंदर मिल जाएगा। जो आपका एल जी का फाइव स्टार का डुअल इन्वर्टर कंप्रेसर वाला स्प्लिट एसी है, जो आपका ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का लेटेस्ट मॉडल मिल जाता है। तो फ्रेंड ये एसी आपका परचेस करना चाहते हैं तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहीं से डायरेक्ट जाके परचेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड इतना था वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। हम ऐसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो इसी चैनल पे लाते रहते हैं। Thank you.